हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर बात कर रहे हैं Hindustan Petroleum Corporation Limited. HPCL से रिलेटेड अगर हम बात करें तो कंपनी आपको सभी को पता ही है, एचपीसीएल के आपने पेट्रोल पंप भी देखे होंगे, हिंदुस्तान पेट्रोलियम के यहाँ पर आ, पूरे कंट्री में है पेट्रोल पंप देखे होंगे, ठीक है। तो कंपनी करती क्या है वो समझ में ही आ गया होगा, पेट्रोलियम से रिलेटेड काम करती हुई नजर आती है, पेट्रोल से रिलेटेड काम करती हुई नजर आती है। तो आज इसी कंपनी से रिलेटेड एनालिसिस, कंपनी क्या करती है, कंपनी का बिजनेस मॉडल क्या है और टेक्निकल क्या कह रही है, उससे रिलेटेड हम यहाँ पर बातें करेंगे। बट बिफोर the video में आगे बढ़े, आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि I am Smallcap Investor channel को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करिएगा। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर और खुद की स्टडी करना है, चीज़ों को सीखने पे ध्यान देना है। और सीखने के लिए मैं हमेशा कहता हूँ वीडियोज़ है, ठीक है, वीडियोज़ को जाके देखिए, एक एक वीडियोज़ को आ, कैसे हम पैसे यहाँ पर डबल डबल ट्रिपल हो जाते हैं वो आपको समझ में आएगा। दूसरी बात, यहाँ पर आपको अगर बारीकियाँ सीखनी है, क्यों क्या कैसे का ज्ञान लेना है, क्यों शेयर भागते हैं क्यों गिरते हैं, वो सब चीज़ जाननी है तो देखिए कोर्स भी है double eight six zero five four zero five zero one eight one six nine two six one zero three seven, दोनों नंबरों को सेव कर लीजिए। Basics to advance technical research, fundamental कब लेना है कब बेचना है, क्यों लेना है क्यों बेचना है, क्यों भागता है क्यों गिरता है, सारे आंसर दिए जाएंगे। बीस हजार रुपये का कोर्स है और एक तारीख से इस कोर्स की कीमत पच्चीस हजार होने वाली है। थ्री मंथ्स की हैंड होल्डिंग है, strategy use in stock market, online note सब कुछ दिया जाएगा। और एक बार कोर्स करने के बाद रिग्रेट फील नहीं करोगे, एक साल का एक्सपीरियंस ले लीजिएगा जो सिखाया होगा, उसके बाद किसी की शायद जरूरत ना पड़े अगर आप मेहनत करेंगे तो। दूसरी बात, अगर किसी का पोर्टफोलियो बड़ा है और साथ में काम करना चाहता है, ठीक है, छोटे स्मॉल कैप, हमारे चैनल का नाम है हम Smallcap Investor, ऐसे छोटे शेयरों में काम करना चाहता है तो इन्हीं नंबरों पे कांटेक्ट कर सकता है। बातचीत करने में कुछ नहीं जाना, कोई पैसा नहीं देना, सिंपली पूछना है what we can offer, है ना, हम क्या यहाँ पर दे सकते हैं और हमारी अगर अंडरस्टैंडिंग बैठेगी तो साथ में यहाँ पर काम कर सकते हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं। हिंदुस्तान पेट्रोलियम की अगर हम बात करें तो चार सौ अठारह रुपये पे शेयर चल रहा है, लगभग दस परसेंट का ये शेयर यहाँ पर आज की डेट में भागता हुआ नजर आया। क्या ये शेयर को लेना चाहिए, क्या बेचना चाहिए? तो देखिए, आपने देखा होगा मुझे, मैं गवर्नमेंट कंपनी से रिलेटेड बहुत कम वीडियोस बनाता हूँ, ठीक है। उसके पीछे का रीज़न क्या है? इसके पीछे का रीज़न ये है कि कहीं ना कहीं आ, हमने अभी तक क्या सुना है, हमने अभी तक यही सुना है कि गवर्नमेंट कंपनियां बढ़ती नहीं हैं, गवर्नमेंट कंपनियां भागती नहीं है। बट पिछले एक साल में आपने देखा होगा कि केवल गवर्नमेंट कंपनी ही भाग रही है। तो क्या होता है, आ, ये चीज़ ठीक भी है और कहीं ना कहीं गलत भी है, ठीक है ना। और अगर हम यहाँ पर बात करें तो हम कहीं ना कहीं कभी जो सीखे होते हैं, ठीक है, हम बहुत सारे वीडियोस देखते हैं, हम चीज़ें देखते हैं, तो हम पुराने जो दिग्गज इन्वेस्टर है उनकी कहीं ना कहीं बातें मानते हैं, सीखते हैं और उसी के बेसिस पे आपने देखा होगा कि छोटे शेयर से रिलेटेड बातें जरूर करी है, बट ऐसे हिंदुस्तान पेट्रोलियम या कुछ कुछ और गवर्नमेंट कंपनीज है उनसे रिलेटेड हमने कभी बातें नहीं करी, ठीक है। तो शायद हो सकता है कि हम यहाँ पर गलत हो, ठीक है, और शायद और शायद क्या गलत है कि हम कहीं ना कहीं इस चीज़ में गलत प्रूव हुए भी है और हम नहीं, वो बड़े बड़े इन्वेस्टर भी यहाँ पर गलत होते हुए नजर आए हैं। बट अब कहीं ना कहीं हमें यहाँ पर ध्यान देना होगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर ये जो कंपनी है इनका पी एक्सपेंशन भी हो रहा है और ये कहीं कंपनी कहीं ना कहीं ब्रेकआउट देके टेक्निकल चार्ट पे भी अच्छी नजर आती है और बहुत आगे बढ़ती हुई दिखाई दे सकती है। जैसे कि बैंकिंग भागा है और शायद ये कंपनियाँ भी उसी तरीके का परफॉर्मेंस दिखा सकती है। तो उसी से रिलेटेड हम यहाँ पर बातें करने वाले हैं, ठीक है। तो हिंदुस्तान पेट्रोलियम करता गया है तो आपको पता ही है, यहाँ पर marketing of petroleum products, production of hydrocarbons as well as providing service of management of E N P blocks. यहाँ पर आप देखोगे कंपनी का अच्छी खासी रिफाइनरी लोकेशन मुंबई में है, विशाखापट्टनम में है, भटिंडा में है, as well as 50% stake refinery located in Bathinda, हो गए पंजाब विद कैपेसिटी ऑफ ये दे रखा है, है ना। कैप, कैपेसिटी यूटिलाइजेशन आप देख सकते हैं, रेवेन्यू ब्रेकअप आप देख सकते हैं, ठीक है, इंक्रीज इन सेल्स वॉल्यूम देख सकते हैं, मार्केट शेयर देख सकते हैं। थ्री लीडिंग पब्लिक ओएमसीज है, उनमें से 24% का जो मार्केट शेयर है इस पर्टिकुलर शेयर ने यहाँ पर लेके रख रखा है। कैपेक्स की बात करें तो कंपनी का यहाँ पर कैपेक्स देख सकते हो, ठीक है। कैपेक्स का प्लान लगभग 39,000 करोड़ रुपीस यहाँ पर फ्रॉम 2021 से 2023 के बीच में इन्होंने यहाँ पर लगाया था। कंपनी का यहाँ पर जेवीज भी है, है ना, इट्स की कैपेक्स प्रोजेक्ट्स are, ये भी आप यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है। तो कंपनी क्या कर रही है, कंपनी यहाँ पर अच्छा खासा काम करती हुई नजर आती हुई दिखाई दे रही है। यहाँ पर आप देखिए कंपनी के बारे में जानना चाहते हो, कंपनी के यहाँ पर बिजनेस मॉडल के बारे में जानना चाहते हो तो और यहाँ पर एक बार देख सकते हो इन कंपनी नेचुरल गैस में, पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स में, गैस एंड रिन्यूएबल्स में, यहाँ पर हर चीज़ में यहाँ पर कंपनी काम करती हुई नजर आती हुई दिखाई देती है। अब देखिए कंपनी के बारे में तो कंपनी के बिजनेस मॉडल आपको पता ही है। यहाँ पर देखिए 59,000 करोड़ रुपीस के आसपास का मार्केट कैप है और तीन के पीई पे शेयर मिल रहा है। इंडस्ट्री का पी पाँच का है, ठीक है, कहीं ना कहीं अभी भी सस्ता नजर आता है और ये अगर ये पी एक्सपेंशन होता है तो पैसे यहाँ पर अच्छे खासे बनते हुए दिखाई दे सकते हैं। कंपनी पिछले अगर हम बात करें तो पाँच छः सालों से कुछ भी परफॉर्मेंस नहीं किया, इसी वजह से नेगेटिव आरओसी आरओई दिखाई देता है। इसके अलावा आप देखेंगे कंपनी की जो सेल्स है ईयरली बेसिस पे वो कम हुई है, बट यहाँ पर आप देखेंगे प्रॉफिट तो 335% तक का प्रॉफिट बढ़ा है। बुक वैल्यू से ऊपर यहाँ पर शेयर चढ़ता हुआ नजर आया है, जो कि लोगों को भरोसा नहीं था कि इतना भागेगा भी। 436 का इसने 52 वीक हाई लगाया है, 10 की फेस वैल्यू है और इंट्रेंसिक वैल्यू की बात करें तो लगभग चार गुने से ज़्यादा यहाँ पर इंट्रेंसिक वैल्यू आ, चार गुना नहीं तीन गुने से ज़्यादा यहाँ पर कंपनी की इंट्रिंसिक वैल्यू यहाँ पर दिखाई देती है। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की बात करें तो आप देख पाएंगे कि मैक्सिमम चार्ट पैटर्न में कि 2017 में इसने कंपनी ने हाई बनाया था, ठीक है, सितंबर अगस्त में, उसके बाद गिरावट कंसोलिडेशन, और उसके बाद यहाँ पर आप देखें ब्रेकआउट पे देखे यहाँ पर कंपनी उसी दिशा की तरफ भागती हुई नजर आ रही है। जो हम चार्ट पे आएंगे तो हम यहाँ पर बात करते हुए नजर आएंगे। <clears throat> और देखिए तो यहाँ पर कंपनी की क्वार्टरली सेल्स देखिए, कंपनी की क्वार्टरली सेल्स आप यहाँ पर देखेंगे तो कंपनी की सेल्स अच्छी खासी भागती हुई नजर आई है, ठीक है, कंपनी की सेल्स बढ़ती हुई नजर आई है। जो company one one lakh crore rupees के आसपास की सेल आई है, अभी भी देखोगे तो 95,000 करोड़ की सेल्स पे बैठे हुए हैं। ईयरली बेस पे सेल्स कम हुई है, ठीक है, बट यहाँ पर देखेंगे तो कंपनी जो घाटे में थी वो यहाँ पर अब कंपनी प्रॉफिट में आती हुई दिखाई दी है। लगभग वन बिलियन डॉलर के ज़्यादा का प्रॉफिट है। नेट प्रॉफिट भी देखोगे तो नेट प्रॉफिट भी यहाँ पर ईयरली क्वार्टरली दोनों बेसिस ईयरली बेसिस पे बढ़ता हुआ नजर आ रहा है और पिछले दो तीन क्वार्टर से तो अच्छे खासे यहाँ पर कंपनी के प्रॉफिट आते हुए दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। और ये चीज मुझे नजर आता है कि आगे और भी ज्यादा बढ़ता हुआ दिखाई दे सकता है, ईपीएस बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं, दो तीन क्वार्टर और कंपनी के रिजल्ट आएंगे, शेयर यहाँ पर प्राइस निकलता हुआ नजर आ सकता है। कंपनी का ईयरली परफॉर्मेंस देखें, कंपनी का ईयरली परफॉर्मेंस देख लीजिए, वन लाख से सीधे फोर लाख करोड़ के आसपास का यहाँ पर क्या सेल्स होती हुई दिखाई दे रही है ईयरली बेसिस पे। प्रॉफिट देखिए सोलह लगभग दो दो बिलियन डॉलर तक पहुंचता हुआ नजर आ रहा है। रिजर्व्स की बात करें तो कंपनी का यहाँ पर रिजर्व्स भी देख सकते हैं, कंपनी के रिजर्व्स लगभग फोर्टी थ्री थाउजेंड करोड़ के आसपास के रिजर्व्स डायरेक्ट यहाँ पर इंक्रीमेंट हुआ है। बोरोइंग की बात करें, कंपनी की बोरोइंग भी साथ साथ बढ़ी है, वर्किंग प्रोग्रेस में पच्चीस हजार करोड़ रुपए लगा रखे हैं, ठीक है। इन्वेस्टमेंट सत्ताईस हजार करोड़ का है। कैश की बात करें, कंपनी के पास पाँच सौ सैंतालीस करोड़ रुपए का कैश, कैश भी पड़ा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर सब चीज़ क्या दिखाई देती है, पॉजिटिव यहाँ पर चीज़ें दिखाई देती है। इसके अलावा कंपनी ने दो हज़ार सत्रह सोलह में बोनस भी दिया है, बाई बैक भी किया है ढाई सौ रुपये के हिसाब से दो हज़ार इक्कीस में। डिविडेंड भी कंपनी अच्छा खासा देती हुई नजर आती है। और यहाँ पर देखेंगे तो प्रमोटर्स के पास 54.9% के शेयर है, जो कि यहाँ पर ऑयल मतलब प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया या फिर ऑयल एंड ओएनजीसी, ठीक है, उनके पास यहाँ पर शेयर है। यहाँ पर देखिए एफ आईज, एफ आईज की होल्डिंग थर्टीन परसेंट के आसपास है, डी आईज की होल्डिंग यहाँ पर बाईस परसेंट के आसपास है, पब्लिक की होल्डिंग यहाँ पर नाइन परसेंट के आसपास है। पब्लिक मतलब यहाँ पर हम बात करें तो अच्छी खासी होल्ड, शेयर होल्डिंग पैटर्न यहाँ पर दिखाई देता हुआ नजर आता है। अब बात करते हैं कंपनी के चार्ट से रिलेटेड, ठीक है। फाइनेंशियल्स हमें अच्छे नजर आते हैं, बट चीज़ें भागती हुई अभी तक क्यों नहीं नजर आ रही है क्या, तो क्योंकि गवर्नमेंट कंपनी है और गवर्नमेंट कंपनी का मोस्टली फोकस क्या रहता है, गवर्नमेंट कंपनी का फोकस ये रहता है कि पब्लिक के वेलफेयर के लिए यहाँ पर काम किया जाए, ना कि यहाँ पर प्रॉफिट के कमाने के लिए। बट शायद गवर्नमेंट चेंज हुई है, उस वजह से यहाँ पर आ, यहाँ पर प्रॉफिट आपको दिखाई दे रहा है, वो सब चीज़ भी एक फैक्टर होता हुआ दिखाई दे सकता है। यहाँ पर आप देखेंगे लगातार यहाँ पर गिरावट होती हुई दिखाई दी और शेयर यहाँ पर भागता हुआ दिखाई दे रहा है। चार्ट में और भी चीज़ों से रिलेटेड बातें करेंगे, बट उससे पहले रिक्वेस्ट है, I am Smallcap Investor, channel को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करें। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, चीज़ों को यहाँ पर सीखना सीखे, सीखने के लिए वीडियोस है और यहाँ पर कोर्स कर सकते हैं double eight six zero five four zero five zero one और इन नंबरों को नोट करके, और साथ में हमारे साथ काम भी कर सकते हो और कोर्स भी सीख भी सकते हो स्टॉक मार्केट। यहाँ पर देखिए कंपनी का चार्ट पैटर्न काफी बेहतरीन नजर आता है, ठीक है। यहाँ पर आप देखोगे एक ब्रेकआउट होता हुआ दिखाई दिया, सपोर्ट लिया और सपोर्ट लेके दोबारा यहाँ पर आ, भागता हुआ दिखाई दे रहा है और आज के दिन लगभग दस परसेंट भागता हुआ दिखाई दिया। सबसे पहले अगर हम यहाँ पर देखें तो थोड़ी बहुत गिरावट हो सकती है, इसमें कोई पर दो राय नहीं है, बट यहाँ पर शेयर यहाँ पर जाता हुआ सीधे दिखाई देता है। तो लगभग लगभग सत्रह परसेंट का यहाँ पर टारगेट तो यहाँ पर मान के चलिए कि सूनर और लेटर आता हुआ यहाँ पर दिखाई दे सकता है। दूसरी बात, यहाँ पर आप देखोगे थोड़ा सा मैं यहाँ पर क्रूड ऑयल का चार्ट पैटर्न ले आता हूँ, ठीक है। तो आपको यहाँ पर पता चलेगा कि क्रूड के जो दाम है, है ना, यहाँ पर जो ब्रेंट क्रूड हम यहाँ पर इंडिया में यूज करते हैं वो आप यहाँ पर देखोगे तो ये वो गिरता हुआ नजर आ रहा है, ठीक है ना। अच्छी एक तेजी बनाई मैंने, जब मैं यहाँ पर एनालिसिस करता हूँ पूरे मार्केट की तब मैं आपको ये चीज़ें बताता भी हूँ। लगातार यहाँ पर गिरावट हुई, ठीक है, और गिरावट के बाद चीज़ें यहाँ चल रही है। तो क्या यहाँ से और नीचे गिर सकता है? चांसेस बड़े कम है, ठीक है, कि यहाँ से नीचे आए। हो सकता है यहाँ पर एक बार नीचे आए, कंसोलिडेट करे और यहाँ से दोबारा ऊपर जाता हुआ दिखाई दे सकता है। तो क्रूड के बेस पे ही कंपनी एचपीसीएल यहाँ पर चलती हुई दिखाई देती है, तो इसका इम्पैक्ट भी इस पे आता हुआ दिखाई देगा, ठीक है। तो अभी हम इसके रिलेटेड बात नहीं कर रहे, हम बात कर रहे हैं कि हिंदुस्तान पेट्रोलियम में अभी फिलहाल की रेट में क्या चल रहा है। ये शेयर क्रूड ऑयल का दाम बढ़ने से पहले मुझे लगता है पहले तो यहाँ पर टारगेट अचीव हो जाएंगे, ठीक है, सब कुछ अच्छा दिखाई देता है। मुझे लगता है दो चार दिन में ही आपको ये आ, मतलब हाँ बहुत जल्दी यहाँ पर ये लेवल दिखाई देगा। बट हम इसकी बात नहीं करते, हम बात करते हैं आगे की। अगर एक बार ये ब्रेकआउट दिया इस पर्टिकुलर लेवल ने तो आपको पता है कि यहाँ पर दो हज़ार सत्रह में इस प्राइस पे चलता था, लगभग पाँच सौ रुपये के आसपास चलता था, और ये शेयर, ठीक है ना, यहाँ से सीधे भाग के थोड़ा बहुत उस टाइम गिरेगा, कंसोलिडेट करेगा, ठीक है, इस चीज़ को भी याद रखना है, ऐसा नहीं है कि सीधे भागता हुआ दिखाई दे। तो यहाँ पर ये शेयर आपको अच्छे खासे रिटर्न दे सकता है। अच्छे खासे रिटर्न का मतलब है कि यहाँ पर अगर हम देखें तो ये शेयर कहाँ तक जा सकता है, एट ट्वेंटी थ्री, एट थर्टी तक, एट थर्टी फाइव तक जा सकता है, जो कि यहाँ से सीधे अगर हम यहाँ पर बात करें डबल के आसपास के यहाँ पर क्या है टारगेट है, ठीक है। और दूसरी बात, इंट्रिंसिक वैल्यू आप यहाँ पर देखेंगे तो तेरह सौ सोलह के आसपास है। अगर तेरह सौ सोलह तक ये शेयर यहाँ पर जाता हुआ दिखाई देता है तो आपको पता चलेगा कि ये शेयर लगभग फिर कितना हो गया, दो सौ परसेंट तक के रिटर्न भी यहाँ पर दे सकता है। तो बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है, चीज़ों को यहाँ पर सीखना है। और रिस्क की भी बात कर लेते हैं कि कंपनी यहाँ पर रिस्क कितना दिखाई देता है।
तो रिस्क की बात करें तो मुझे लगता है अगर यहाँ से गिरा भी तो यहाँ पर इस एरिया में कंसोलिडेट करेगा, ठीक है। अगर इसके नीचे आता है 350 के नीचे आता है तो एक बार सेल के बारे में सोच सकते हैं, बट आपको रिटर्न भी अच्छे चाहिए तो इस रिटर्न के लिए आपको थोड़ा बहुत रिस्क तो लेनी पड़ेगी। और फिर यहाँ पर मुझे आ, क्या नज़र आता है कि दो चार दिन में निकल जाएगा, रुकने वाला है नहीं यहाँ से, ठीक है। फिर भी यहाँ पर आप देखिए रिस्क को यहाँ पर थोड़ा सा मैनेज करिए, स्टॉप लॉस लगा के चलिए और यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगे लाइक कमेंट शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करें। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, चीज़ों को आप खुद सीखना है, करना है, देखना है, स्टडी करनी है। इन नंबरों को नोट करके साथ में काम कर सकते हो। Thank you so much, God bless.